Hello viewers, welcome to my channel knowledge and fun facts. तो आज हम बात करेंगे petrol bike versus electric bike के बारे में कि कौन सी bike अच्छी है, कौन में आपको ज़्यादा बेनिफिट है और किसमें एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस ज़्यादा है, उसके बारे में बात करेंगे। क्योंकि फ़िलहाल अब मैं जो वीडियो बना रहा हूँ तो हैदराबाद में petrol का प्राइस है 105 या 106 रुपये लीटर आपको प्राइस है, यानी आगे चल के वो और भी बढ़ सकता है। तो चलिए आज का हमारा वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए पहले बाइक्स के यानी petrol bike का क्या प्राइस है और electric bike का क्या प्राइस है आपको, और वैसे ही इसका फ्यूल कंजम्पशन वगैरह के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल ये देखिए petrol bike का कॉस्ट है आपको ninety one thousand eight fifty है, तो अप्रॉक्सीमेटली लगाया हूँ मैं, वैसे तो एक लाख या उससे कम ज़्यादा इधर उधर रहता प्राइस इसका। वैसे ही electric bike का एक लाख रुपए मिनिमम, मैं bike की बात कर रहा हूँ, स्कूटर की नहीं, क्योंकि अगर electric स्कूटर में जाएंगे तो आपको जैसे कि एटी टू नाइन्टी थाउजेंड की रेंज में आपको मिल जाएगा। अगर ये तो bike के बारे में बात कर रहा हूँ मैं। अब वैसे ही देख लीजिए, अब ये daily on an average running के बारे में देख लेते हैं। Daily on an average running के बारे में देख लेते हैं, जैसे कि फिफ्टी टू सेवेंटी किलोमीटर्स आप डेली रन कर रहे हो तो उसका फ्यूल कंजप्शन देख लेते हैं। देखिए fifty to fifty five kilometre per litre जाते हैं। अब वैसे तो स्पोर्ट्स bike होते हैं जैसे कि आर वन फाइव वगैरह है, जैसे ही वन फिफ्टी सी सी की bike ले लीजिए, forty to forty five kilometre ही पर लीटर के हिसाब से चलती है वो। और स्प्लेंडर वगैरह ऐसा कुछ है आपको, जैसे हंड्रेड सी सी की बाइक्स है, वो आपको on an average sixty to sixty five kilometre per litre के हिसाब से चल जाती है वो। और electric bike के बारे में देख लीजिए, हंड्रेड किलोमीटर पर चार्ज चलती है, हंड्रेड किलोमीटर पर चार्ज, यानी एक बार उसकी बैटरी फुल कर लीजिए आपको हंड्रेड किलोमीटर्स तक ये चलेगी। वैसे ही आपको फ्यूल एफिशिएंसी देख लीजिए, इसकी फ्यूल एफिशिएंसी है। अब देखिए इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट वगैरह कितना गिर रहा है, फ्यूल का कॉस्ट कितना गिर रहा है वो देख लेते हैं। One nought six rupees per litre आपको प्रेजेंटली इसका कॉस्ट चल रहा है, यानी जिस दिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस दिन का कॉस्ट है ये one nought six rupees per litre Hyderabad में इसका कॉस्ट है। अभी दूसरे स्टेट्स में कितना है वो नहीं बोल सकते, वो आपको गूगल कर लेना पड़ता, हर चीज़ में बोल लेता नहीं पड़ता हूँ। तो वैसे ही हैदराबाद के बारे में ही है। और इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट देख लीजिए, अब इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट फोर्टीन रुपीज़ पर वन पॉइंट फाइव यूनिट है, यानी ऑन एन एवरेज समझ जाइए आप नाइन रुपीज़ पर यूनिट कॉस्ट है। और डेढ़ यूनिट में ये पूरा आपको जो bike होती है वो हंड्रेड परसेंट चार्ज कर देगा। यानी इसमें दो तरह की प्रॉब्लम्स है आपको, जैसे कि फ्यूलिंग करना है आपके टैंक में, अगर जैसे कि bike है, bike के अंदर आपको अगर फ्यूल petrol वगैरह डलवाना है तो आप क्या है झट से हो जाता हो, उसको ज़्यादा देर लाइन में ठहरने की करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मगर वहीं पर अगर आप ये बाइक्स में अगर चार्जिंग वगैरह कर रहे हैं तो मिनिमम इसको देखिए फुल चार्ज होने के लिए फाइव टू सिक्स आवर्स का मिनिमम टाइम अभी का लग रहा है, यानी यानी फ्यूचर में इसे हम अपग्रेड कर सकते हैं। फ्यूचर में इस चीज़ को हम अपग्रेड कर सकते हैं, यानी फास्ट चार्जिंग वगैरह का कुछ सॉल्यूशन इसका निकाल सकते हैं। फ़िलहाल तो इतना टाइम लगेगा आपको आपके bike को चार्ज करने के लिए। लेकिन दोनों में क्या है, कॉस्ट सेविंग electric bike में बहुत ज़्यादा है, वो मैं आपको आगे बता दूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल देख लीजिए, मेंटेनेंस कॉस्ट पर ईयर इसका आएगा आपको सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक आएगा। सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक इसका पर ईयर का कॉस्ट है। एंड वहीं पर आप देख लीजिए इसका कॉस्ट आएगा ट्वेंटी थाउजेंड, ये पर ईयर नहीं, ये एवरी टू इयर्स में रहेगा, क्योंकि इसकी जो बैटरी होती है, क्योंकि electric bike में ज़्यादातर कॉस्ट उसके बैटरी का ही होता है, क्योंकि वो लिथियम बैटरी होती है इसकी, वो fifteen to twenty thousand on an average cost रहता है उसका एक बैटरी का। और सबसे ज़्यादा मतलब आपको महंगी रहती है। और उसके bike में आपको जितना भी हैवी पार्ट्स होता है, यानी जितने bike जिसकी वजह से हैवी हो जाती है वो बैटरी ही होती है। अगर बैटरी निकाल देंगे तो वो bike बहुत लाइट वेट होती है। जैसे कि इसके अंदर आपको petrol bike में आप देख सकते हो कि इंजन बहुत हैवी होता है, इंजन जो होता है वो बहुत हैवी होता है, जिसकी वजह से वो गाड़ी भी हैवी हो जाती है। अब पाँच साल में अगर आप देखेंगे इन दोनों के अगर सेविंग देखेंगे तो on an average electric bike में आप minimum to minimum eighty to one lakh rupees तक आप सेविंग कर सकते हैं कंपेयर टू petrol bike. ये तो बस ऑनलाइन का एक तरीक़ा है मेरे को बोलने का आपको कि इतना सेविंग कर सकता है। अगर आप देख समझ के चला लेंगे तो इसको और ज़्यादा भी इसमें सेविंग हो सकती है आपको। ये पाँच साल का ये इतना सेविंग करके देता है आपको, टाइम पीरियड है। तो मैंने आपको ये जो मेंटेनेंस कॉस्ट बताया है और पाँच साल में आपको ये सेविंग होती है और किस बिना पर होती है वो मैं आपको आज बता दूंगा। देखिए, अगर आप एक नॉर्मल bike लेते हैं, जैसे कि आप एग्जांपल ले लीजिए, यह देखिए एक नॉर्मल bike जैसा कि 125 से लेके 150 सीसी तक की जो bike होती है वो अप्रॉक्सीमेटली आपको इसका कॉस्ट पड़ता है 500 टू थाउजेंड रुपीज़ आपका जनरल सर्विसिंग का कॉस्ट होता है। अगर इफ़ केस अगर कुछ पार्ट्स वगैरह उसका चेंज करने की ज़रूरत पड़े तो उसका कॉस्ट आपको 2000 से लेके 2500 रुपये तक का कॉस्ट आ जाता है उसका। एंड वैसे ही आपको अगर electric bike का देखते हैं, देखिए electric bike में आपको कोई भी आपको सर्विसिंग देखिए two three months two to four months के बीच में आपको कभी भी इसको सर्विसिंग कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती है आपको, ठीक है। इसका ज़्यादा से ज़्यादा आपको बहुत से बहुत बोले तो बस बैटरी की ही एक प्रॉब्लम होती है, जो कि पंद्रह हज़ार से लेके बीस हज़ार की रेंज में होता है। मार्केट प्राइस अभी का तो उसका वो प्राइस है, ठीक है। ये बहुत से बहुत बोले तो आपको एक डेढ़ से दो साल तक आराम से चल जाएगी इसकी बैटरी आपको। तो आप समझ सकते हैं कि ये एक बार का सर्विसिंग कॉस्ट इसका आ रहा है आपको दो हज़ार से लेकर ढाई हज़ार तक आ जा रहा है इसका petrol bike का। एंड वहीं पर आपको अगर electric bike का देखेंगे तो आपको डेढ़ से दो साल में आपको मैक्सिमम पंद्रह से बीस हज़ार रुपये तक का कॉस्ट आ रहा है। और जो petrol bike होती है वो मिनिमम आपको, अब देखिए, अब एग्जांपल लगा लीजिए कोई bike है आपको, कोई आठ से नौ हज़ार किलोमीटर चलने के बाद आपको इसको एक बार सर्विस कराना पड़ता। बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं आपको। अभी जैसे कि एग्जांपल देखिए, अब जो जो जॉब्स पे जाने वाले हैं, अब देखिए एग्जांपल मार्केटिंग की जॉब्स है किसी के, अब किसी की बी पी ओस या कॉल सेंटर्स वगैरह में जॉब होती है, तो वैसे लोगों के लिए क्या है, सिर्फ सुबह जाना है, ऑफिस में bike रख देना है, फिर शाम में निकालना है। तो वैसे लोगों के लिए आपको सर्विसिंग कॉस्ट कम आएगा, क्यों बोले तो वो लोग ज़्यादा फिरते नहीं हैं। वहीं पर अगर मार्केटिंग जॉब्स वाले हैं जिनकी फिरने की जॉब्स मतलब फिरने का फील्ड वर्क ज़्यादा होता है, ज़्यादा फिरना पड़ता है उन्हें, वो लोग को क्या है जल्दी जल्दी सर्विसिंग करवाना पड़ता, वरना गाड़ी में प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाते, क्लच प्लेट्स वगैरह चले जाते, तो वैसे लोगों के लिए कॉस्ट ज़्यादा लग जाता। तो इन दोनों में ये प्रॉब्लम तो रहेगी आपको। You should expect a battery to last between two and four years if it is well maintained. यानी अगर आप इसे अच्छी तरह से मेंटेन करेंगे, इस बैटरी को टाइम टू टाइम चार्ज करते रहेंगे, उसके अंदर अब ये लिथियम बैटरी जो होती है उसके अंदर आपको कुछ लिक्विड वगैरह भी होता है, वो मैं बैटरी के बारे में आपको अलग से वीडियो बना दूंगा, लेकिन फ़िलहाल तो बैटरी की भी कुछ सर्विसिंग रहती है इसकी, यानी इसमें कुछ एक फ्यूल की तरह होता है उस बैटरी के अंदर, वो उसे चेंज करवा दीजिए। आपको क्या है, अगर आप उसे अच्छी तरह से मेंटेन कर लेंगे तो आपको दो से तीन साल या चार साल तक भी चलने का चांसेस रहता है। तो चलिए electric मोटर और इंजन में क्या फ़र्क होता है ये हम जान लेते हैं। देखिए, difference is that motor runs on electricity and engine runs on combustion. Motor क्या है आपको इलेक्ट्रिसिटी पे रन होती है और इंजन आपको कंबशन पे रन होता है, ठीक है, कंबशन के थ्रू वो रन होता है। देखिए इसका डेफिनेशन क्या है वो बता देता हूँ। The engine converts various forms of fuels into mechanical force, ठीक है। इंजन क्या करता है, कोई भी, अब देखिए डीजल इंजन है, petrol इंजन है आपको, तो ये इंजन्स क्या करते हैं, वेरियस फॉर्म्स ऑफ फ्यूल्स, यानी जो भी फ्यूल्स होता है उसको मैकेनिकल फोर्स में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है, इसको कंबशन इंजन्स बोलते हैं। एंड वहीं पर देखिए, while the motor transforms electrical energy into mechanical energy, ये क्या करता है आपको इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल में कन्वर्ट कर देता है आपको। तो ये इसका डेफिनेशन है, ठीक है। तो चलिए अभी हम कंपोनेंट्स देख लेते हैं कि इलेक्ट्रिकल मोटर में और इंजन में क्या-क्या फ़र्क है। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम इंजन को देख लेते हैं। ये देखिए इंजन में आपको बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो कूलिंग फिन है आपको अंदर। फर्स्ट ऑफ ऑल देख लीजिए इसके अंदर जो आता है एग्जॉस्ट पार्ट है आपको इसके अंदर, एंड सिलेंड्रिकल हेड है आपको, रॉकर आर्म है। तो ये बहुत सारे पार्ट्स से मिलके बनता है, तो ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है और आप उसको ज़्यादा चलाने पर भी क्या होता है फ्यूचर में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम्स, यानी वैसे तो प्रॉब्लम्स आते नहीं है, अगर कुछ भी आ गया तो अब जैसे कि मैं पिछली बार बोला था आपको सर्विसिंग के टाइम पे, अगर कुछ पार्ट ख़राब भी नहीं हुआ आपको, जैसे कि उसके अंदर अगर कुछ इंजन, इंजन के अंदर जो क्लच प्लेट्स वगैरह जो आते हैं वो ख़राब भी नहीं हुए, तो मैकेनिक आपको क्या बोलता है, सर ये पूरा ख़राब हो गया, आप इसको फिर से चेंज करवा लीजिए वरना आपकी गाड़ी फिर से प्रॉब्लम देगी। तो ऐसा बोल के वो लोग ढाई से तीन हज़ार रुपये तक का चार्ज डाल देते हैं पर सर्विसिंग के लिए। वहीं पर अगर आप देखिए मोटर यानी इलेक्ट्रिकल मोटर यानी electric bike का जो मोटर आता है उसमें क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे मैक्सिमम देखिए आपको कार्बन ब्रशेस है, आपको बहुत से बहुत बोले तो कम्यूटेटर आता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट आता है एंड फिक्स मैग्नेट आता है। इलेक्ट्रोमैग्नेट यानी जो बीच का जो वाइंडिंग होती है वो उसे इलेक्ट्रोमैग्नेट बोलते हैं। उसी के तरह ये जो शाफ्ट आता है इसके थ्रू आपको वो रन करता है, ये जो मैग्नेट होता है उसे रोटेट करता है। तो ये बहुत से बहुत बोलते हैं तीन चार कंपोनेंट में ही बनता है और ये सस्ता भी पड़ता है आपको। कभी अगर इंजन ख़राब हो गया तो twenty to thirty percent cost जो आपकी bike की होती है वो इंजन पे ही बेस करती है, यानी आपको ज़्यादा से ज़्यादा कॉस्ट लग जाएगा आपकी इंजन बनाने के लिए। अगर इंजन पूरे को ख़राब हो गया तो चेंज करने के लिए तो ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट आपको कॉस्ट उसी का लगाना पड़ेगा उसके अंदर। वहीं पर electric मोटर आपको कम में मिल जाती है। जब लेकिन electric bike में एक चीज़ क्या होती है, बैटरी महंगी होती है उसकी, मोटर से कंपेयर करें तो आपको बैटरी ज़्यादा महंगी होती है उसकी। तो चलिए अब बात करते हैं लुक्स की। जैसे कि आप देख सकते हो कि इसका जो लुक होता है वो बहुत ही अच्छा है। ये वाली तो आपको वो bike है रिवोल्ट की आर वी फोर हंड्रेड वाली bike है ये। इसका लुक बहुत ही best है, आपको अभी तो अच्छा चल रहा है मार्केट में ये, बहुत सारे मैं देखा हूँ मार्केट में चल रहे हैं इसके भी बाइक्स। और ये तो पल्सर वन एटी है, इसके तो दीवाने बहुत सारे हैं, स्पेशली मैं भी यूज़ कर रहा हूँ यही bike, पल्सर वन फिफ्टी है मेरे पास। तो लुक्स में तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है आपको कि दोनों बाइक्स भी बहुत अच्छे हैं, यानी बाइक्स के बारे में जैसा electric bike का लुक्स वगैरह भी अच्छा है आपको, petrol bike का भी लुक्स वगैरह अच्छा है, लेकिन बेनिफिट आपको जो जिसमें ज़्यादा रहेगी वो मेरे हिसाब से electric bike बहुत अच्छी रहेगी आपके लिए। तो ये थी मेरी आज की video electric bike versus petrol bike के बारे में। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Stay safe, thank you and thanks for watching.